हेलो एवरीवन, मैं पूजा और दोस्तों स्वागत करती हूँ आपका stressfreegardening पे। अक्सर मुझे सवाल मिलता है कि क्या हमें कोकोपीट को डायरेक्ट अपने पौधों में इस्तेमाल कर लेना चाहिए, यानी कि जैसे वो आता है बस उसे निकालें और मिट्टी में मिलाएं और पौधों को उसमें लगा दें। तो दोस्तों कोकोपीट को यूज़ करने से पहले आपको एक दो काम करने होते हैं, बहुत सिंपल काम है, कुछ ज़्यादा नहीं करना होता है। वही आज आपके साथ शेयर करूंगी कि मैं कोकोपीट यूज़ करने से पहले कैसे उसको तैयार करती हूँ, तो वो चीज़ आप भी ज़रूर करना। ये चीज़ जो है वो शेयर करने का रीज़न यही रहेगा कि कोकोपीट में कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमारे पौधों को धीरे-धीरे ख़त्म कर देती हैं या पौधों की ग्रोथ बिल्कुल भी नहीं होती है जब हम कोकोपीट को डायरेक्टली वैसे ही इस्तेमाल करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप INSTAGRAM पर हैं तो वहाँ पर मुझे फॉलो कर सकते हैं, अपनी प्रॉब्लम्स मेरे साथ वहाँ पर शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा आप मेरे सेकंड Channel पूजा नैन राणा के नाम से उसको भी फॉलो कर सकते हैं कुछ डिफरेंट वीडियोस के लिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और क्विक क्विक बताती हूँ क्या करना है कोकोपीट को घर लाने के बाद।
दोस्तों कोकोपीट हमारे पास कुछ इस तरीके के ब्लॉक में आती है, छोटे भी आते हैं बड़े भी आते हैं। कोई भी आप लें, चाहे वो कितना भी हाई क्वालिटी का हो या कितना भी लो लो क्वालिटी में कुछ खास नहीं होता है, थोड़ी मिट्टी की मात्रा हो सकता है मिली हो या फिर उसकी पैकेजिंग थोड़ी चीप होती है। कोकोपीट लगभग सेम ही होती है और सभी में हमें ये काम ज़रूर करना है। कोकोपीट जो है वो इस तरीके के ब्लॉक में आती है। ये जो बनती है ये हम सबको पता है, कोकोनट जो हस्क होती है यानी कोकोनट्स को छिलकर जो उनका छिलका होता है ऊपर का, उसको पीस कर बनाई जाती है। उसको पीस कर जब बनाते हैं तो वो एक अलग फॉर्म में होती है, लेकिन इस तरीके से उनको कॉम्पैक्ट किया जाता है, एक कंप्रेस किया जाता है ताकि ये ईज़िली मूव हो सके, पैक हो सके और हम तक पहुंच सके। जब ये इस तरीके से ब्लॉक में बनती है तो उसमें कुछ चीज़ों का इस्तेमाल होता है। साथ में जो कोकोपीट होती है उसमें सोडियम, पोटेशियम और क्लोराइड की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, जिसके कारण जो ये कोकोपीट है ये हमारे प्लांट को ख़राब कर देती है क्योंकि सॉल्ट की मात्रा ज़्यादा होती है। इसका जो पीएच लेवल है वो भी 7.0 यानी 7 से अबव होता है, जबकि प्लांट को 5 और 6 के बीच का ही पीएच लेवल चाहिए होता है। तो जब पीएच हाई होता है तो जितने भी न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो शांत हो जाते हैं या मैं कहूँ लॉक्ड हो जा-, हो जाते हैं और प्लांट को नहीं मिल पाते हैं। जब ऐसा कोई, अ, इंग्रेडिएंट या सॉइल मिक्स में कोई ऐसा सामान होता है जिसके कारण हमारा जो प्लांट है वो ना तो न्यूट्रिशन ले पाता है और ना ही ग्रोथ कर पाता है। कई, कई बार क्या होता है कि प्लांट ख़राब भी हो जाते हैं। तो ख़राब होने का कारण यही होता है कि सॉल्ट की मात्रा ज़्यादा होती है। और कोकोनट्स पता है हमें कहाँ उगते हैं, समुद्री इलाकों में, या मैं कहूँ समुद्री पानी वो लेते हैं, तो इनमें वैसे भी सॉल्ट की मात्रा ज़्यादा होती है। जिसके कारण दोस्तों जो छोटे नए प्लांट होते हैं या जिन पौधों में कोकोपीट की जो मात्रा है हमें ज़्यादा यूज़ करनी पड़ती है सॉइल मिक्स में, वो प्लांट अक्सर ख़राब हो जाते हैं अगर हम कोकोपीट को ट्रीट नहीं करते हैं। अब हमें करना क्या है इसको, ताकि इस जो हम प्लांट लगाएं वो इस वजह से बिल्कुल भी ख़राब ना हो। हमें कोकोपीट को उसके तीन गुना पानी में भिगो देना है। ये देखिए, एक पाँच मेरा लगा लीजिए आप, पाँच किलो का वो ब्लॉक था जिसको मैंने पच्चीस लीटर पानी में भिगोया। भिगो कर क्या करना है, पूरी रात छोड़ देना है। सुबह आप निचोड़ निचोड़ कर उसको एक पानी में से फिर से निकालेंगे, यानी इस पानी में एक जिसमें भिगोया था उससे निचोड़ेंगे, दूसरे में डालेंगे, दूसरे में थोड़ी देर छोड़कर फिर तीसरे पानी में डालेंगे और फिर उसको जैसे यहाँ से निचोड़ कर हम तीसरे उसमें डालेंगे। तो निचोड़ कर फिर हमें उसे धूप में ड्राई करना है। धूप में सुखाने के बाद ही हम उसको अच्छे से यूज़ कर पाएंगे। तो धूप में सुखाना है, आपको एक दिन लगे, दो दिन लगे, और बहुत ऐसा भी नहीं है कि बहुत अच्छे से सुखाना है। तो धूप में आप इसे डालेंगे, सुखाएंगे और फिर इसको पैक करके आप रख सकते हैं। तो पानी आपको ज़्यादा ज़रूर लगेगा। अगर मैं आपको बताऊं सिंपल तरीका, तो किसी सूती कपड़े में ये काम आप कर सकते हैं, उसके कारण मेस ज़्यादा नहीं होगा। सूती कपड़ा बड़ा सारा ले लें, कोई पुरानी चादर हो, दुपट्टा हो, साड़ी हो, और उसमें कोकोपीट को बांध दें। बांध इस तरीके से दें कि वो जब फूले तो उसमें समा जाए, थोड़ा सा इस तरीके से खुला खुला उसमें आप बांध देंगे और पानी में भिगो देंगे। पानी में भिगो देंगे तो उसको सुबह निकालेंगे, दूसरे बकेट में डालेंगे और फिर उसको उसी कपड़े के साथ सुखा देंगे और फिर किसी भी एयर टाइट कंटेनर में, प्लास्टिक बैग में भर के रख लेंगे।
तो इस तरीके से काम आसान हो जाएगा। नीचे जो बचेगा उसको आप मिट्टी में मिला सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये हमारा तैयार हो।
तो दोस्तों इस तरीके से हमें कोकोपीट को तैयार करना है यूज़ करने से पहले, या फिर मैं कहूँ डायरेक्ट यूज़ नहीं करना है, पहले उसको वॉश करना है, सुखाना है और तभी उसका इस्तेमाल करना है। अगर आप ये करेंगे तो कोकोपीट की वजह से आपके पौधे कभी ख़राब नहीं होंगे और कोकोपीट कैसी भी क्वालिटी की हो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। कई बार हम ब्रांड देख कर ले आते हैं तो हो सकता है उसमें ये प्रॉब्लम ना आए, लेकिन वो डबल कॉस्ट करती है हमें। इसीलिए आप नॉर्मल नर्सरी से लेकर आएँ और उसे ऐसे वॉश करें और यूज़ करें, आपके पौधे कोकोपीट की वजह से बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो किसी न किसी रूप में आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हाँ तो लाइक कीजिएगा। आप ही के जैसे आपके दोस्त हैं Gardening करना पसंद करते हैं, उनके साथ आप ये वीडियो शेयर भी कर सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ध्यान रखिए, खुश रहिए, बाय बाय।